किसान भैया नमस्कार, मैं हूं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो जो है थोड़ा सा अलग होने वाला है। कारण ये है कि आज जो हम एक मिर्च के ऐसे सक्सेसफुल किसान से आपको मिलाने वाले हैं जो कि मिर्च की खेती कई सालों से कर रहे हैं, काफ़ी उन्नत तरीके से कर रहे हैं और उनका खेत जो जैसे कि आप देख भी रहे हैं मेरे पीछे में, तो काफ़ी अच्छा तरीके से ये जो है मैनेजमेंट कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जो मिर्च का खेत है उसमें कितना प्रॉफिट है, कैसा मैनेजमेंट करना चाहिए और इनका जो है धान का भी खेत है, मिर्च का भी खेत है, तो किस रेशियो में रखना चाहिए, क्या-क्या बीमारी आते हैं, उसके बारे में हम जो है डिटेल से आज की वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो को जो है आप शुरू से अंत तक देखते रहिए। हम उन किसान से जो ये जो एक सफल किसान है और मिर्च की बहुत ही बेहतर ये जो बाड़ी आप देख रहे हैं इसको वो मैनेजमेंट करते हैं।
दोस्तों नमस्कार, मैं रवि पटेल जी करीबन दो तीन साल से कर रहा हूँ मिर्ची की खेती। एक सवा एक एकड़ का ये प्लॉट है जिसमें मैंने मिर्ची की खेती की है। लोग गर्मी टाइम से इसकी जोताई वगैरह करके छोड़ देते हैं। उसके बाद करीबन जून वगैरह आसपास में इसमें अपन इसका फील्ड का प्रिपरेशन करते हैं। तो इसमें हम लोग चार जुलाई से अपना ट्रांसप्लांटिंग किए हैं और नर्सरी वगैरह हमारा बाहर से आया है। और ये आप मिर्ची देखेंगे हमारा एक सौ इक्यावन मिर्ची है। तो इसमें अभी प्रोडक्शन वगैरह तीन तोड़ाई हो चुका है इसमें। तो इसमें पहला मेरा तोड़ाई हुआ था करीबन बारह क्विंटल, उसके बाद तैंतीस क्विंटल, उसके बाद अभी साढ़े इक्कीस क्विंटल। साढ़े इक्कीस क्विंटल में मेरा कम होने का कारण ये था कि इसमें डाईबैक वगैरह बहुत ज़्यादा आया था, जिसमें मेरा प्रोडक्शन वगैरह कम आया था। और अभी आप देखेंगे प्रोडक्शन वगैरह इसमें चालीस क्विंटल से ऊपर ही निकलेगा। इसमें अभी रेट देखेंगे तो अभी मिर्ची का बहुत ज़्यादा बढ़िया है यहाँ पे हमारे मार्केट में। तो करीबन करीबन अभी हमको अड़तीस से चालीस रुपये के एवरेज में आ रहा है अभी। इसमें बीमारी आप देखेंगे तीन चार मेजर डिजीज़ हैं। पहला तो देखेंगे आप वाइट फ्लाई, दूसरा थ्रिप्स, माइट्स और एक वायरस आती है। और बीच में हम लोग देखेंगे जैसे अगस्त महीना हमारा आता है तो उसमें हमको अगस्त के करीबन करीबन इसमें पंद्रह अगस्त के बाद अपन के में इसमें डाईबैक चालू हो जाता है। तो डाईबैक भी हम देखेंगे तो बहुत ज़्यादा इसमें पेड़ को क्षति करती है। तो इसके लिए पहले से अपन जैसे यूज करते हैं फंगिसाइड वगैरह तो थोड़ा कंट्रोल रहता है, और जैसे यूज नहीं करते हैं तो थोड़ा समस्या वगैरह बहुत जाती है, जैसे पेड़ को बहुत ही नुकसान कर देता है।
दोस्तों, मिर्च में फर्टिलाइज़र शेड्यूल की बात करूँ तो इसमें करीबन रोपाई के करीबन आठ दिन बाद अपन लोग उन्नीस उन्नीस का यूज करते हैं। और उसके बाद जैसे फल और फल और फूल के जैसे आने की अवस्था में रहता है, उस समय हम अपन लोग बारह इकसठ और उसके बाद ज़ीरो बावन चौंतीस का अपन यूज करते हैं। तो इसमें आप देखेंगे बोरान और बारह इकसठ का अपन यूज करते हैं तो इसमें फ्लावर वगैरह अच्छी आती है। उसके बाद ज़ीरो बावन चौंतीस और तोड़ाई के करीबन आठ से दस दिन पहले करीबन अपन लोग ज़ीरो ज़ीरो पचास का यूज करते हैं। और बीच बीच में अपन लोग क्या है, पौधों में करीबन सत्रह पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है हमें। तो इसमें हम लोग जैसे सल्फ़र हो गया, मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम नाइट्रेट हो गया, ये सबको बीच बीच में डालते रहते हैं, जिससे फसल हमारी अच्छी रहती है। दोस्तों, ये है फ्रूट बोरर। देखिए हम लोग का गेंदा लगाने का इसमें फ़ायदा क्या है। फ्रूट बोरर ने अपना यहाँ पे बैठना चालू कर दिया, अन्यथा अपन लोग गेंदा की खेती इसमें नहीं करते बीच बीच में, तो इसमें ये डायरेक्ट मिर्ची के पेड़ में ये बढ़ जाता है, जिससे हमको फ्रूट बोरर में समस्या आ जाती है। धान की खेती भी करते हैं, लेकिन धान की अपेक्षा इसमें हम लोग को बहुत ज़्यादा कमाई होती है। जैसे धान में अपन इसमें देखेंगे, इस फील्ड में यदि लगाते हैं अपन तो पचास से साठ हज़ार रुपये इसमें कमाते हैं। लेकिन हम लोग मिर्च के भी खेती किए हैं तो करीबन अभी तो रेट वगैरह ही बढ़िया है। और इसमें आप देखेंगे तो प्रोडक्शन वगैरह इसमें करीबन एक एकड़ सवा एक एकड़ में आप देखेंगे तो 200 कुंटल से ज़्यादा ही निकलना चाहिए मिर्च। तो इसमें अपन देखेंगे रेट के हिसाब से तो करीबन करीबन ये दस लाख करीबन आखिरी तक जाना चाहिए मेरे हिसाब से, इतना दिन से मैं कर रहा हूँ तो। तो करीबन करीबन आप देखेंगे यदि हम लोग खर्चा भी बहुत ज़्यादा करें तब भी हमारा फिफ्टी परसेंट पूरा प्रॉफिट है। तो दोस्तों, मैं आपको बोलना चाहूँगा, अभी के डेट में वेजिटेबल क्रॉप करना मेरे हिसाब से धान के कंपेयर में बढ़िया है।
किसान भैया, जैसे कि अभी देखें जो हमारे रवि जी हैं, एक उन्नत किसान है मिर्च की खेती में, इन्होंने जो है सारा डिटेल आपको बताया। और निश्चित तौर पे हमारे क्षेत्र में जो है जून जुलाई में जो है मिर्च की खेती की जाती है। अगर हम लोग यूपी बिहार की बात करें तो अभी अक्टूबर में लगाते हैं। तो अभी जो है मिर्च का सीजन खासकर यूपी बिहार साइड में आने वाला है। तो आप भी जो है मिर्ची की खेती करना चाहते हैं तो एक बार बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। मैं तो इसको ATM बोलता हूँ। रीज़न ये रहता है कि आपको हर पंद्रह दिन में जो है आपको इससे पैसे मिलते हैं, जिससे कि आपके घर के भी खर्चे चलते हैं और आप अन्य भी जो खेती करते हैं उसमें भी जो है आप फ़ायदा कमा सकते हैं। जैसे कि आपने देखा, सर ने बताया कि इसकी प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें तो जैसे धान में आप पचास हज़ार रुपये कमाते हैं तो इसमें आप पाँच लाख कमाते हैं। निश्चित तौर पर मेंटेनेंस तो है इसमें, लेकिन मेंटेनेंस के साथ साथ इसमें पैसे भी जो है काफ़ी अच्छे तरीके से हमको मिलता है। कि सर ने तो सारा कंप्लीट चीज़ बता दिया है और इससे संबंधित आपके मन में और भी कुछ सवाल या सुझाव होते हैं तो आप नीचे में कमेंट कर सकते हैं और वीडियो को जो है आप उन जो है किसानों को आप शेयर करिए जो वेजिटेबल या फिर अन्य जो क्रॉप की तलाश में है, जिससे कि उनको भी प्रॉफिट हो और आप भी जो है आने वाले समय में ये आइडिया को जो है आप फॉलो कर सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को आपने देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।